कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, बिटकॉइन का प्राइस 65,000 डॉलर, जो कि आज की इस वीडियो के अंदर हम कुछ न्यूज़ अपडेट के बारे में बात करेंगे और अभी फ्यूचर स्टेट के बारे में बात करेंगे और ये मार्केट कौन से मोड के अंदर जाने वाला है, स्पॉट ट्रेडिंग वालों के लिए भी हम बात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम न्यूज़ अपडेट देख लेते हैं, फिर यहाँ पर एक छोटा सा मैं ट्रेड प्रोवाइड करूंगा और फिर मैं लॉन्ग टर्म के लिए भी यहाँ पे बात करूंगा। तो न्यूज़ अपडेट के अंदर हम बात करेंगे। सबसे पहले न्यूज़ अपडेट आती है अमेरिका की तरफ से। एसईसी के चेयरमैन गैरी जेंसलर जी ये कहते हैं कि bitcoin is not a security, मतलब बुलिश न्यूज़ है, बिटकॉइन सिक्योरिटी नहीं है। ठीक है, तो जैसे यहाँ पर एसईसी की तरफ से न्यूज़ अपडेट आता है, बिटकॉइन के अंदर ज़्यादा वॉल्यूम बनता है, क्योंकि अमेरिका काफ़ी चालाक है, जब बिटकॉइन को पंप कराना होता है तो कहीं से भी पॉजिटिव न्यूज़ अपडेट आ जाती है। दूसरी न्यूज़ अपडेट की हम बात करेंगे तो पेपाल ने एक यूएस के अंदर बिजनेस एनेबल किया है, buy sell and hold crypto currency. तो पेपाल के अंदर आप क्रिप्टो करेंसी को बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं और साथ ही साथ होल्ड कर सकते हैं। ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव अपडेट है। तीसरी न्यूज़ की बात करेंगे तो सोलाना के लिए न्यूज़ अपडेट आई है वानिंग की तरफ से। वानिंग का ऐसा कहना है कि सोलाना इथेरियम का मार्केट कैप से 50% जितना मार्केट कैप है वो रीच कर सकता है। तो जितना इथेरियम का मार्केट कैप है उससे आधा, मतलब सोलाना है इथेरियम से 50 टका है वो मार्केट कैप बना सकता है, और वो वानिंग का कहना है। तो ये थे आईएमपी न्यूज अपडेट और तीनों के तीन बुलिश न्यूज अपडेट हैं। ये सभी न्यूज़ देखने के बाद फ्यूचर स्टेट वालों को सीधा फोमो नहीं करना है, एसएल का बिल्कुल ध्यान देना है। अभी हम मार्केट के अंदर देखेंगे मार्केट क्या हो सकता है नेक्स्ट मूवमेंट। अब हम बिटकॉइन की बात करेंगे तो बिटकॉइन का जो अगला मूवमेंट है, फिलहाल यहाँ पर हमें ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर जो 64,700 डॉलर के आसपास का रेजिस्टेंस है वो ब्रेक होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो तुरंत यहाँ पर लॉन्ग साइड खेलना शुरू नहीं करना है, क्योंकि कुछ लोग ऐसे करते हैं कि ब्रेकआउट देखते हैं बिना कंफर्मेशन के वो लॉन्ग खेल जाते हैं। यहाँ पर एक छोटा सा मैं स्केल पे आपको प्रोवाइड करूंगा कि मार्केट ने यहाँ पर काफ़ी सारी ट्राई की है रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करने के लिए। मार्केट काफ़ी बार रिजेक्ट भी हुआ है, बट बड़ा रिजेक्शन यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिला है। मार्केट सिंपल ये दिखा रही कि अब यहाँ पे ब्रेकआउट हो रहा है। जैसे यहाँ पर लोग लॉन्ग ओपन कर लें तो शॉर्ट टर्म के लिए मार्केट है गिर सकती है एक हज़ार दो हज़ार डॉलर, जो कि ऐसा हमें देखने को अक्सर देखने को मिलता है। तो बड़ी लेवरेज के साथ यहाँ पे ट्रेडिंग नहीं करना है। एटलीस्ट यहाँ पर या तो आप डेली कैंडल का वेट कर सकते हैं, पैंसठ हज़ार डॉलर से ऊपर ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग करता है तो मे बी ब्रेकआउट, ठीक है। तो डेली कैंडल का वेट करना है, पैंसठ हज़ार से ऊपर ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग चाहिए, वरना यहाँ पर अभी मैं क्या कर रहा हूँ, एक छोटा सा स्केल टाइप का शॉर्ट ओपन किया हूँ जो कि एसएल भी लगाया है, थोड़ा सा डर तो रहेगा ही रहेगा।
तकरीबन तकरीबन मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट ने काफ़ी बार ट्राई की है तो एक बार यहाँ पे अगेन बड़ा रिजेक्शन मुझे मिलने के चांसेस लगता है। मार्केट अब किससे, कैसे प्ले होगा, जो कि मैंने सोचा है ओनली, मैं स्केल लिया हूँ कि मार्केट अब पहले तो यहाँ पर एमए का ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ रेजिस्टेंस का भी ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। रेजिस्टेंस कहाँ पे है? 64 से लेकर 65,000 डॉलर के बीच में रेजिस्टेंस है। मार्केट ने एक ही झटके में रेजिस्टेंस नहीं तोड़ा है, ठीक है। बार बार ट्राई की और अभी यहाँ पर टूटने का बात यहाँ पे देखने को मिल रहा है। टूट जाए तो अच्छी चीज़ है, बट शॉर्ट टर्म के लिए ये टूटेगा ही, बट अभी शॉर्ट टर्म के लिए क्या हो सकता है, मार्केट यहाँ से एक बार एक रिजेक्शन की चीज़ आपको दिखा दे कि मार्केट यहाँ पे रिजेक्शन हो रहा है, रिजेक्शन का मोमेंट मोड ला दे कि भाई मार्केट यहाँ पे रिजेक्ट हो गया तकरीबन 62,000 डॉलर के आसपास, 61,500 डॉलर के आसपास, ताकि इसके नीचे जो लोगों ने ऐसे लगाए वो उड़ जाए और फिर मार्केट एक ही झटके में तोड़ दे। मैं ऐसा सोच रहा हूँ यहाँ पर, इसलिए मैंने स्केल्प टाइप का शॉर्ट ओपन किया। इस तरीके से ब्रेक कर सकती है, ठीक है, इस तरीके से ब्रेक कर सकती है, ये मेरा एनालिसिस है, बट यहाँ पर स्केल करके एक प्रॉफिट बन सकता है। और एसएल भी तो मैंने कह दिया काफ़ी नज़दीक है, रिस्की ट्रेड है, या तो आप कंफर्मेशन के साथ ट्रेडिंग ले सकते हैं या फिर आप अभी से ले सकते हैं, बट एसएल के बिना यहाँ पे ट्रेड नहीं करना है। तो मैंने वन साइड दिखा दिया कि मुझे ऐसा लग रहा है, मैं चार्ट देख के बताता हूँ। ऐसे तो मैंने कह दिया कि भाई बुलिश है, मार्केट इधर ही जाना है, sixty seven thousand, sixty eight thousand dollar, but काफ़ी ट्राई हुई और सीधा ब्रेक कर रहा है, तो इसका मतलब ये हो सकता है कि यहाँ पर एक भी रिजेक्शन, बड़ा रिजेक्शन ऐसा नहीं दिखा हुआ किया कि मार्केट रिजेक्ट हो रही है। सीधा चला जाता तो मैं मान लेता कि ब्रेकआउट, बट काफ़ी ट्राई की और फिर जा रहा है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये घूम के पहले रिजेक्शन दिखा और फिर जाए मार्केट, ठीक है, सिंपल एनालिसिस। यहाँ पे हम फेल भी हो सकते हैं, रिस्की ट्रेड है, बट अभी मैं लॉन्ग नहीं खेल रहा हूँ, लॉन्ग साइड नहीं देख रहा हूँ। अगर ये ट्रेड फेल हो जाएगा तो फिर आगे मैं एनालिसिस आपको प्रोवाइड करूंगा। दोस्तों लास्ट में एक पी टू पी करने के लिए Crypto के अंदर काफ़ी सारे लोगों को पी टू पी के अंदर प्रॉब्लम आते हैं, तो एक नो वंस नेम का प्लेटफॉर्म है, स्पेशली पी टू पी के लिए इन लोगों ने लॉन्च किया है। एक लाख जितने यूजर्स है, इसे आप चेकआउट कर सकते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो इसको पहले चेक करें फिर इस्तेमाल करें, ठीक है। स्पेशली पी टू पी के लिए बनाया गया है और इंटरनेशनल तरीके से चलता है, इंडिया के अंदर भी चलेगा, यूएस के अंदर भी चलेगा, बांग्लादेश के अंदर, बांग्लादेश के ऊपर भी चलेगा, वर्ल्ड वाइड कोई भी करेंसी के अंदर आप बाइंग एंड सेलिंग कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड करूंगा, बिल्कुल चेकआउट करें। यहाँ पर मल्टीपल ऑर्डर के साथ आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, सीधा बिटकॉइन भी पी टू पी की मदद से खरीद सकते हैं, यूएसडीटी भी खरीद सकते हैं, मल्टीपल पेयर के अंदर यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर रहा हूँ। एक लाख जितने यूजर्स हैं, आप इसे चेक कर सकते हैं।